नमस्कार दोस्तों, welcome to study with Neelam. I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज हम 3 जुलाई 2021 के सभी daily best current affairs question with point to point section और रिवीजन सेक्शन के साथ कंप्लीट करेंगे, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और आपका आज इवनिंग में 8 बजे तक, 8 पीएम तक MPGK का पार्ट फोर्थ आने वाला है, तो उसे भी देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए तो शुरू करते हैं आज का लेक्चर फटाफट। हाल ही में निम्न में से किस शहर के द्वारा पहला इंटरैक्टिव जैव विविधता मानचित्र जारी किया गया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा ए, मुंबई। मुंबई के द्वारा ये इंटरैक्टिव जैव विविधता मैप जारी किया है। क्या होता है इंटरैक्टिव जैव विविधता मैप? तो देखिए ये जो मुंबई का मैप है, इसमें कौन से जीव जंतु हैं, कहाँ कहाँ पर कौन से जीव जंतु पाए जाते हैं, कहाँ की विशेषता है जहाँ वो ज़्यादा पाए जा रहे हैं, तो उस मैप को यहाँ पर दर्शाया गया है। तो याद रखिएगा मुंबई। मुंबई ने पहला इंटरैक्टिव जैव विविधता मैप जारी किया है। यह मैप मुंबई और आसपास पाए जाने वाले जीवों और वनस्पतियों की विशिष्ट प्रजातियों के बारे में जानकारी प्रदान करता है। मैप में चित्रों और तस्वीरों के माध्यम से इस क्षेत्र की जैव विविधता को दिखाया गया है, जैसे हिंद महासागर का जो फेमस है humpback dolphin, Mumbai sea slug और मगरमच्छ आदि। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा वाईएसआर बीमा योजना लॉन्च की गई है? तो यहाँ हमारा राइट आंसर होगा ए, आंध्र प्रदेश सरकार के द्वारा। देखिए मैं आप लोगों को एक हिंट दे रही हूँ, यहाँ पर जितनी भी वाईएसआर से जितनी योजनाएं शुरू होती हैं वो मोस्टली होंगी कहाँ की, आपकी आंध्र प्रदेश की। और अगर ऑप्शन में आपका आंध्र प्रदेश नहीं है तो कुछ योजनाएं ओडिशा राज्य में भी वाईएसआर के नाम से स्टार्ट होती हैं। ओके, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली चांस होते हैं आंध्र प्रदेश के। चलिए तो देख लेते हैं इस योजना के बारे में। वाईएसआर बीमा योजना आंध्र प्रदेश सरकार ने लॉन्च की है। इस योजना के माध्यम से सरकार बीमा के दावे को आसान बनाने के लिए मृतक के परिवार को सीधे बीमा राशि का भुगतान करेगी। योजना के तहत 2021-22 के लिए सरकार ने 750 करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। इस योजना के जरिए 18 से 50 वर्ष की आयु के लाभार्थियों की स्वाभाविक रूप से मृत्यु होने पर 10 लाख का बीमा राशि का भुगतान किया जाएगा और 18 से 70 वर्ष की आयु के लाभार्थियों की आकस्मिक मृत्यु होने पर पचास सॉरी पाँच लाख रुपए तक का बीमा का भुगतान किया जाएगा। आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? जगन मोहन रेड्डी, जिन्होंने यह योजना शुरू की है। यह देश का पहला राज्य है जहां तीन राजधानियां हैं। ओके, याद रखिएगा। विशाखापट्टनम में कार्यकारी या एग्जीक्यूटिव कैपिटल है इसकी, अमरावती न्यायिक या फिर आप जुडिशियल कैपिटल बोल सकते हैं, और कुरनूल है इसकी विधायी या बोल सकते हैं लेजिस्लेटिव कैपिटल। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने किस शहर में राष्ट्रीय बागवानी विकास बोर्ड का उद्घाटन किया है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा ए, ग्वालियर में किया गया है इसका उद्घाटन।
केंद्रीय कृषि मंत्री द्वारा मध्य प्रदेश के ग्वालियर में राष्ट्रीय बागवानी विकास बोर्ड का उद्घाटन किया गया। इसका उद्देश्य बागवानी के क्षेत्र में विकास को बढ़ावा देना है। उत्तरी मध्य प्रदेश और ग्वालियर के आसपास के 21 जिलों के किसानों को इससे लाभ प्राप्त होगा। देखिए, ये हो गई हमारी ये योजना जिससे रिलेटेड हमने क्वेश्चन देखा। अब कुछ पॉइंट्स हैं जो मध्य प्रदेश से जुड़े हुए हैं। कला कैलेंडर ये हमने कल ही देखा था, 2021-22 में लॉन्च किया गया है मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा, जिसमें कर्मा नृत्य की कलाकार कौन है? कलाबाई श्याम, उनके द्वारा पेंटिंग की गई। ओके, कर्मा नृत्य। मध्य प्रदेश के धार जिले के पीथमपुर में एशिया का सबसे बड़ा NATRex NATRex national automotive test track बनाया गया है। वर्तमान मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है, राज्यपाल आनंदीबेन पटेल है, जबलपुर हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस मोहम्मद रफीक हैं। पचमढ़ी और Panna UNESCO man and biosphere reserve programme में शामिल हुए हैं। खजुराहो, भीमबेटका, सांची, ये तीनों क्या हैं? यूनेस्को विश्व विरासत स्थल है और तीनों न्यूज में बने रहते हैं, इसलिए आपको याद रखना है। अगला देखते हैं, हाल ही में निम्न में से किस राज्य सरकार के द्वारा लाल बाग पैलेस के संरक्षण के लिए विशेष कदम उठाए गए हैं? तो ये भी राइट आंसर होगा हमारा मध्य प्रदेश। ठीक है, मध्य प्रदेश में ही स्थित है इंदौर शहर में जो है आपकी क्या स्वच्छता सर्वेक्षण में टॉप करने वाली सिटी। ठीक है, कौन? इंदौर। इंदौर में है लाल बाग पैलेस और इसके संरक्षण की बात मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा कही गई है। होलकर है ये, होलकर काल की ऐतिहासिक विरासत लाल बाग पैलेस मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में स्थित है। इसके संरक्षण के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने विशेष कदम उठा रही है। यह इमारत 1926 में बनकर तैयार हुई थी। यह क्लासिकल इमारत अपने यूरोपीय इंटीरियर डिजाइनर डिजाइन के लिए प्रसिद्ध है। कुछ दिन पूर्व मध्य प्रदेश सरकार ने खरगोन के रावण खेड़ी में इससे पहले क्या की थी, जो पेशवा बाजीराव की समाधि थी उसके संरक्षण की घोषणा की थी और यहाँ पर 18 अगस्त 2020 को एक प्रोग्राम भी आयोजित किया जाएगा। कहाँ पर? पेशवा बाजीराव की समाधि खरगोन रावणखेड़ी में। तो ये इतने पॉइंट आप MP से याद रखिएगा। हाल ही में भारतीय Railway ने पहला गतिशील फ्रेश वाटर सुरंग एक्वेरियम इनमें से कहाँ स्थापित किया है? तो राइट आंसर होगा हमारा ए, बेंगलुरु में स्थापित किया गया। देख सकते हैं इस तरीके का ये एक्वेरियम है पूरा। ओके, ये कहाँ पर है? बेंगलुरु में है, बेंगलुरु रेलवे स्टेशन पर है। भारतीय Railway ने पहला गतिशील फ्रेश वाटर सुरंग एक्वेरियम बेंगलुरु में स्थापित किया है। यह एक्वेरियम अमेज़न नदी के प्राकृतिक सौंदर्य पर आधारित एक विशिष्ट जलीय पार्क है। इसकी लंबाई 12 फीट है। इस रेलवे एक्वेरियम का प्रवेश शुल्क मात्र पच्चीस रुपये प्रति यात्री रखा गया है। इस स्थान में प्रवेश करते ही समुद्री जीवन की झलक अपने को देखने को मिलेगी। ओके, याद रखिएगा कहाँ पर? बेंगलुरु में पहला है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। किस भारतीय नदी के जल में हानिकारक बैक्टीरिया को नष्ट करने वाला वायरस बैक्टीरियोफेज पाया जाता है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा डी। ये आपने बहुत पहले से सुन रखा होगा कि बैक्टीरिया, गंगा के जल में इस तरीके के बैक्टीरिया पाए जाते हैं जो पानी को भी शुद्ध करते हैं और शरीर को भी शुद्ध करते हैं। ओके, सुना होगा आप लोगों ने।
गंगा नदी के जल में हानिकारक बैक्टीरिया को नष्ट करने वाला वायरस बैक्टीरियोफेज पाया जाता है। जीवाणु वैज्ञानिक अर्नेस्ट हैकिंस ने अठारह सौ छियानवे में गंगा नदी के जल में बैक्टीरियोफेज की खोज की थी। उन्होंने अपने अध्ययन में पाया था कि यह वायरस गंगा के पानी की गुणवत्ता को नुकसान नहीं पहुंचाता, बल्कि रोगजनक और बैक्टीरिया जो होते हैं खतरनाक उनको नष्ट कर देता है। हाल ही में गंगा नदी के जल इसलिए चर्चा में है क्योंकि इससे जल से क्या हो रहा है, इसके जल से कोविड नाइन्टीन वैक्सीन बनाने की बात सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है। ठीक है, इसलिए चर्चा में था तो ये आपके लिए जानना जरूरी है। हाल ही में उत्तर भारतीय क्षेत्र में चल रही गर्म हवाओं के कारण तापमान में वृद्धि दर्ज की गई। स्काईमेट ने 1 जुलाई को के तापमान के आधार पर देश के शीर्ष 10 गर्म शहरों की सूची जारी की है। इसमें सबसे अधिक तापमान किस शहर का दर्ज किया गया है? तो राइट आंसर होगा श्री गंगानगर। कहाँ पर है? राजस्थान में है श्री गंगानगर और यहाँ का टेम्परेचर 10 शहरों में सबसे टॉप पर रहा है। उत्तर भारत में चल रही गर्म हवाओं के कारण हाल ही में तापमान में काफी वृद्धि दर्ज की गई। स्काईमेट ने 1 जुलाई के तापमान के आधार पर देश के 10 शीर्ष शहरों की लिस्ट जारी की। इस सूची में सबसे अधिक तापमान राजस्थान के गंगानगर का 45.8 डिग्री सेल्सियस, जबकि दिल्ली का 43.5 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इस सूची में दिल्ली सातवें स्थान पर है और टॉप पर कौन है? श्री गंगानगर है। ठीक है, और मैंने इससे पहले एक दो दिन पहले आप लोगों को बताया था जाकोबाबाद। जाकोबाबाद कहाँ पर है? पाकिस्तान के सिंध प्रांत में है। कल ही हमने देखा था। यहाँ का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। कितना? विश्व में सबसे ज़्यादा हो गया बावन डिग्री सेल्सियस। तो ये भी आप याद रखिएगा। अगला देखते हैं, अगस्त 2021 से पूर्वांचल एक्सप्रेस वे के परिचालन की घोषणा की गई है। यह परियोजना निम्न में से किस राज्य में है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा बी, उत्तर प्रदेश में है। ये पूर्वांचल लखनऊ से लेके बलिया तक रहेगी। ठीक है, तो ये बाराबंकी, आपकी अमेठी, सुल्तानपुर, फैजाबाद, अंबेडकर नगर, अमरागढ़, ठीक है, मऊ और गाजीपुर, ये इतने शहर जो हैं ये इसके क्या हैं, एक पूर्वांचल एक्सप्रेसवे में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे, इनको जोड़ेगा। अगस्त 2021 से पूर्वांचल एक्सप्रेस के परिचालन की घोषणा की गई है। यह उत्तर प्रदेश की एक महत्वाकांक्षी परियोजना है। यह एक्सप्रेसवे लखनऊ, आजमगढ़, सुल्तानपुर, गाजीपुर को जोड़ता है। इसका पंचानवे प्रतिशत कार्य पूरा हो चुका है और यह अगस्त से प्रारंभ हो जाएगा, ऐसी घोषणा की गई है। अगला देखते हैं, ताल ज्वालामुखी के विस्फोट की चेतावनी के साथ ही आसपास के क्षेत्र को खाली करने की सलाह दी गई है। बताइए यह ज्वालामुखी किस देश में स्थित है? तो राइट आंसर होगा यहाँ पर हमारा बी, फिलीपींस में स्थित है। कौन सा ज्वालामुखी? ताल ज्वालामुखी। ताल ज्वालामुखी के विस्फोट की चेतावनी के साथ ही आसपास के क्षेत्र को खाली करने की सलाह दी गई है। यह ज्वालामुखी फिलीपींस में मलीना है, मलीना क्या है? फिलीपींस की कैपिटल। मलीना से दक्षिण में 70 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है और यह एक सक्रिय ज्वालामुखी है। कौन सा? ताल ज्वालामुखी। क्लियर है? अगला देखते हैं, हाल ही में पैरालंपिक के लिए राष्ट्रीय चयन ट्रायल में विश्व रिकॉर्ड बनाते हुए अपना स्थान पक्का किया। बताइए देवेंद्र झाझरिया का संबंध किस खेल से है? तो राइट आंसर होगा भाला फेंक। ठीक है, भाला फेंक में कौन चुने गए हैं? देवेंद्र झाझरिया। इन्होंने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया और विश्व रिकॉर्ड बनाया है ट्रायल के दौरान। हाल ही में देवेंद्र झाझरिया ने टोक्यो ओलंप टोक्यो पैरालंपिक के लिए राष्ट्रीय चयन ट्रायल में विश्व रिकॉर्ड बनाते हुए अपना स्थान पक्का कर लिया। देखिए टोक्यो ओलंपिक 2020 में होने वाले थे, लेकिन कोविड की वजह से 2021 में होंगे। ओके, देवेंद्र झाझरिया भाला फेंक के खिलाड़ी हैं। उन्होंने दिल्ली के जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में ट्रायल के दौरान 65.71 मीटर की दूरी का पर भाला को फेंका। ठीक है, झाझरिया ने क्वालिफाइंग इवेंट में 63.97 मीटर के अपने पुराने रिकॉर्ड को तोड़कर 65.7 मीटर का नया रिकॉर्ड बनाया है। 40 वर्षीय देवेंद्र झाझरिया ने पैरालंपिक्स में पुरुषों की एफ फोर्टी सिक्स श्रेणी में दो स्वर्ण पदक पहले ही जीत चुके हैं। ओके, याद रखिएगा, इनका नाम इंपॉर्टेंट है। हाल ही में भारतीय तटरक्षा बल ने तिलांग चांग द्वीप से सात मछुआरों को बचाया। यह द्वीप कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर होगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह। कहाँ स्थित है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। देखिए यहाँ पर एक मैप है, ये जो आप देख रहे हैं निकोबार, निकोबार के नीचे आपको यहाँ दिखाई देगा कौन सा है आपका तिलांग चांग द्वीप। ठीक है, ये देखिए दिख रहा है आपको ये यहाँ पर। ओके, तो ये आप याद रखिएगा तिलांग चांग द्वीप। भारतीय तटरक्षा बल ने तिलांग चांग द्वीप से सात मछुआरों को बचाया। यहाँ से अंडमान निकोबार द्वीप समूह, यह अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है। यह द्वीप अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर से दक्षिण में लगभग तीन सौ तीन सौ पचास किलोमीटर दूर है और एक निर्जन द्वीप है। ठीक है, भारतीय तटरक्षा बल के डायरेक्टर जनरल कौन है? तो ये हैं कृष्ण स्वामी नटराजन। ओके, कल ही देखा था हमने। इससे पहले हमने एक और देखा था सिंक द्वीप। ठीक है, सिंक द्वीप में भी गंगा फर्स्ट जो जहाज था उसका क्या किया गया था? रेस्क्यू किया गया था। तो ये सिंक द्वीप भी आपको कहाँ मिलेगा? अंडमान निकोबार द्वीप में ही मिलेगा, याद रखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपको हमारा कंटेंट पसंद आ रहा है, मेहनत पसंद आ रही है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे आपको सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिले। आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि कई बार यूट्यूब से आपको जो नोटिफिकेशन है वो देर से प्राप्त होता है, तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन तुरंत ही प्राप्त हो जाएगा और नोटिफिकेशन के साथ ही आपको PDF फाइल भी प्रोवाइड कर दी जाती है। ओके फ्रेंड्स, चलिए तो देखते हैं पॉइंट टू पॉइंट सेक्शन।
राष्ट्रीय शिक्षक दिवस प्रतिवर्ष 1 जुलाई को मनाया जाता है। हाल ही में पश्चिम बंगाल सरकार ने स्टूडेंट क्रेडिट योजना कार्ड योजना प्रारंभ की है। नासा के प्रोग्राम अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय खोज सहयोग नागरिक विज्ञान का विज्ञान कार्यक्रम के तहत तमिलनाडु के एक विद्यार्थी और शिक्षक के द्वारा तीन नए क्षुद्र ग्रहों की खोज की गई है। एटमॉस्फेरिक एनवायरनमेंट पत्रिका में प्रकाशित अध्ययन के अनुसार ब्लैक कार्बन से असमय मृत्यु का कारण बन रहा है। कौन? Black carbon. पाकिस्तान के सिंध प्रांत का जाकोबाबाद बावन डिग्री सेल्सियस तापमान के साथ सर्वाधिक गर्म स्थान बन गया है। मध्य प्रदेश सरकार ने कला कैलेंडर 2021-22 में कर्मा नृत्य चित्रकारी कलाबाई श्याम के द्वारा की गई है। रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने अमेरिका पर विमानों की सहायता से काला सागर की निगरानी करने का आरोप लगाया है। काला सागर से किन किन देशों की सीमा लगती है? रूस, बुल्गारिया, तुर्की, रोमानिया, जॉर्जिया, यूक्रेन की सीमाएं लगती हैं। भीतरकनिका नेशनल पार्क ओडिशा में है। चार फीट लंबी स्पिनर डॉल्फिन मृत पाई गई थी और यह स्पिनर क्या है? स्तनपायी डॉल्फिन है, इसलिए चर्चा में था। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में एक सौ उनचास साल पुरानी परंपरा को समाप्त कर राजधानी स्थानांतरण को समाप्त कर दिया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के अहमदाबाद में जैन गार्डन और काइजन अकेडमी का उद्घाटन किया है। हाल ही में मकड़ी की प्रजाति का नाम 26/11 आतंकी हमले के हीरो तुकाराम ओंबले के नाम पर, जिन्होंने कसाब को पकड़ा था और इन्हें बहुत सारी गोलियां लगी थी जिसमें ये शहीद हो गए थे, के नाम पर आइसिस तुकारामी मकड़ी की प्रजाति का नाम रखा है, याद रखिएगा। अगला है दीपिका कुमारी ने पेरिस विश्व शतरंज तीरंदाजी में स्टेज थ्री में तीन स्वर्ण पदक जीते हैं। चौदहवें राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी का जन्म उत्तर प्रदेश के परोंख गांव में हुआ था, जहां पर हाल ही में इन्होंने क्या किया था, विजिट किया था। Spanish princess of Asturias literature award से एम्यूनल करेरे को सम्मानित किया गया है। झारखंड राज्य क्रिकेट संघ के द्वारा हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम बनाने का निर्णय लिया है। तो कहाँ बनेगा ये स्टेडियम? बोकारो शहर में बनाया जाएगा। ओके। हाल ही में विश्व बैंक ने केरल को प्राकृतिक आपदाओं के खिलाफ तैयारी में मदद करने के लिए रिजिलियंट केरल प्रोग्राम के तहत 125 मिलियन डॉलर सहायता देने की घोषणा की है। किसने? विश्व बैंक ने। विश्व बैंक के अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? डेविस मलपास हैं। रिलायंस इंडस्ट्रीज ने भारतीयों को तेज इंटरनेट से जोड़ने के लिए 5G सेवाओं के लिए साझेदारी किसके साथ की है? गूगल क्लाउड्स के साथ की है। बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि प्राइम की मारक क्षमता 1000 से 2000 किलोमीटर तक है। हाल ही में डीआरडीओ ने इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया है।
कोविड 19 के कारण टी ट्वेंटी विश्व कप का आयोजन भारत के स्थान पर अब संयुक्त अरब अमीरात में किया जाएगा। हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के उच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश रवि विजय कुमार मलीमथ को बनाया गया है। राष्ट्रीय तकनीकी शिक्षा प्रशिक्षण और अनुसंधान संस्थान के निदेशक के रूप में उषा नटेसन को नियुक्त किया गया है। इस संस्थान का मुख्यालय आपको कोलकाता में मिलेगा। भारत सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहनों के विनिर्माण और इस्तेमाल को बढ़ावा देने के लिए फेम इंडिया योजना के दूसरे चरण को 31 मार्च 2024 तक बढ़ा दिया गया है। जो फेम इंडिया योजना है ये किसका भाग है? नेशनल इलेक्ट्रिक मोबिलिटी मिशन का ही एक भाग है, याद रखना। केंद्र सरकार ने अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल के कार्यकाल में एक वर्ष की वृद्धि की है। राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून को पीसी महालनोबिस के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। भारतीय सांख्यिकी संस्थान कहाँ पर स्थित है? कोलकाता में स्थित है। टोक्यो ओलंपिक खेलों के लिए क्वालिफाई करने वाले भारत के पहले तैराक कौन से बने? साजन प्रकाश बन गए। Formula one driver Max Verstappen ने स्टारिन ग्रैंड प्री 2021 का खिताब जीत लिया है। और मैक्स वेस्टरपेन किस देश से हैं? बेल्जियम से हैं। किस कार कंपनी के ड्राइवर हैं? रेडबुल के हैं। सबसे ज्यादा प्राकृतिक गैस का उत्पादन कहाँ से होता है? तो बॉम्बे हाई से होता है। देश की सबसे बड़ी बुद्धिस्ट तवांग मोनेस्ट्री कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है। तुंगनाथ मंदिर चमोली उत्तराखंड में स्थित है। न्यू जर्सी में भारतीय मूल के 12 वर्षीय अभिन्यु अभिमन्यु मिश्रा सबसे कम उम्र में ग्रैंड मास्टर बनने वाले व्यक्ति बन गए हैं। ओके, भारतीय मूल के, याद रखिएगा। वन महोत्सव 1 से 7 जुलाई 2021 तक मनाया जा रहा है। ओके फ्रेंड्स, तो ये था हमारा आज का point to point section. I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक करके आप हमारा सपोर्ट, आपका सपोर्ट हमारे साथ बनाए रखिए। Thanks for watching and take care.